नाथनगर प्रखंड प्रमुख दुर्गा दयाल ने वीडियो अंतिमा कुमारी के खिलाफ डीएम से शिकायत की है। प्रमुख दुर्गा दयाल ने डीएम को लिखित आवेदन देकर बताया है कि प्रखंड कार्यालय नाथनगर पंचायत समिति योजना मद में राशि आवंटित 2022-23 एवं 2023-24 तक रहने के बावजूद बीडीओ अंतिमा कुमारी द्वारा एक भी योजना का प्रशासनिक स्वीकृति नहीं दिया जा रहा है। पंचायत समिति सदस्यों से प्रशासनिक स्वीकृति के नाम पर बीडीओ 25% की मांग करती हैं, नहीं देने पर योजना के कार्य शुरू नहीं करने दिया जाता है। साथ ही प्रमुख ने बीडीओ पर इंदिरा आवास योजना में मनमानी करने का भी आरोप लगाते हुए सदर एसडीओ से इसकी शिकायत की है। नाथनगर प्रखंड प्रमुख दुर्गा दयाल अपनी जनमाल की सुरक्षा को लेकर भागलपुर के वरीय पुलिस अधीक्षक को आवेदन देकर सुरक्षा गार्ड की मांग किया है। प्रमुख ने बताया कि वे अपनी जानमाल की सुरक्षा को लेकर प्राइवेट गार्ड को रखा था और गार्ड के साथ प्रखंड कार्यालय पहुंचे थे। वीडियो अंतिमा कुमारी ने मधुसूदनपुर थाना पुलिस को सूचना देकर गार्ड को हिरासत में भेज दिया। जांच उपरांत गार्ड को पीआर ब्रांच पर छोड़ा गया और गार्ड का लाइसेंसी हथियार के जांच के लिए रखा गया है। वहीं मामले को लेकर मधुसूदनपुर थाना पुलिस ने जिलाधिकारी पत्र लिखकर प्राइवेट गार्ड की हथियार, पिस्टल और राइफल की लाइसेंस का जांच सक्षम पदाधिकारी से कराने की मांग की है।
नाथनगर में प्रखंड विकास पदाधिकारी के द्वारा बोला जाता है कि ऑफिस खर्च के नाम पे 20% हमें दिया जाए, उसके बाद जो है हम आपके किसी भी कार्य को प्रशासनिक करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे। इस वजह से हम लोग पिछले 1.5 वर्षों से हमारे काम बाधित हो रहे हैं। पिछले 1.5 वर्षों में हम लोग क्षेत्र में एक भी कार्य नहीं कर पाए हैं। बिल्कुल हम सुरक्षा का गुहार लगाएं,
क्या किस तरह के मांग किए हैं सुरक्षा को लेकर?
एक हमें अंगरक्षक मिला जाए, पर्सनल अंगरक्षक अभी हमारा जांच के विषय में है, इसलिए हम अपने वरीय अधिकारियों से बोले हैं कि हमें एक सुरक्षा गार्ड मिला जाए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं शहर का सबसे लोकप्रिय channel Hind Bihar. Bhagalpur Lions International जिला 322 ई के रीजन 9 के region chairperson lion Sanjay Lat ने शनिवार को हिंदुस्तान क्लब नया बाजार भागलपुर में रीजन कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया। कॉन्फ्रेंस के माध्यम से रीजन की 8 क्लबों के इस वर्ष संपादित किए गए सेवा कार्यों का ब्यौरा लिया गया। इससे पूर्व कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन जिलापाल लायन विनोद अग्रवाल, कैबिनेट सचिव lion Gopal Khetriwal, district coordinator lion doctor Pankaj Tandon ने संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलित कर किया। Lions Club of Bhagalpur Gold के अध्यक्ष हरि खेतान ने बताया कि अन्नपूर्णा भोजन, हेल्थ चेकअप कैंप, मधुमेह जांच और जागरूकता कार्यक्रम और पर्यावरण की रक्षा के लिए पौधारोपण का कार्य किया गया है।
लायंस क्लब की भूमिका हमेशा सर्विस के लिए है। किसी भी तरह की हम लोग सर्विस के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। हम लोग के पास अगर कोई भी चीज़ आता है कि भाई इनको ये ज़रूरत है, हम लोग को अगर किसी भी तरह की कोई ज़रूरत होती है कि भाई ये सामने वाले को ज़रूरत है, चाहे वो ब्लड डोनेशन है या किसी भी तरह का, हम लोग हमेशा तैयार रहते हैं।
सुनिए, हम अकेले घर शिफ्ट कैसे करेंगे? ये सामान लाना ले जाना, ओफो।
अकेले नहीं, हमारे साथ है Make My Shift Packers and Movers, जो household goods packing and shifting, local and outdoor shifting, office furniture shifting कराते हैं, कहीं भी कभी भी।
Saint Paul Academy lead us to light. CBSE की नई शिक्षा नीति के तहत अंग्रेजी माध्यम school. Admission start now. School जो आपके बच्चों की कौशल और क्षमता को बढ़ाता है। विद्यालय में छात्रों के लिए सुविधाएं: online classroom, computer lab and science laboratory, mathematics laboratory, bus facility. School provide well qualified teachers with appropriate leadership और प्रिंसिपल। विद्यालय जो देता है 100% रिजल्ट। दरियापुर, सजौर, नाथनगर, bhagalpur.
Tilka Manjhi Bhagalpur university की अध्यापिका निर्मला कुमारी से साइबर फ्रॉड ने पहले कुरियर कंपनी फिर क्राइम ब्रांच का अधिकारी बन 3,05,000 और 2,05,000 का स्थानांतरण दो अलग अलग खातों में करवा लिया। 11 जून तक अपराधियों ने दो किस्तों में रकम की उगाही कर ली थी। इसके बाद भी अपराधियों ने डॉक्टर निर्मला से बातचीत जारी रखा। उसके द्वारा किए गए निवेश की पूरी जानकारी लेकर SIP बनाने को कहा। डॉक्टर निर्मला ने बताया कि बीच में बैंक में छुट्टी हो गई, अपराधी इस बीच भी संपर्क में रहा। फिर 20 जून को पूरी प्रक्रिया होने के बाद उन्होंने अपना SIP भुनाकर 42,50,000 का स्थानांतरण करवाया। उस वक्त कहा गया कि पूरी रकम RBI से सत्यापन के बाद आपको भुगतान कर दिया जाएगा। इसके बाद अपराधियों ने अपना मोबाइल बंद कर दिया। जब उन्हें शक हुआ तो उन्होंने मामले की शिकायत अपराध हेल्पलाइन नंबर 1950 पर किया और शुक्रवार को उन्होंने साइबर थाने में आवेदन देकर प्राथमिकी दर्ज करवाई। मीडिया से बातचीत के दौरान पीड़ित अध्यापिका ने बताया कि 10 दिन उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग तक भय दिखाता रहा। 24 घंटा वीडियो कॉल पर बने रहे। इधर उधर जाने पर वह डांटते थे। खतरा और ग्रुप के लोग आसपास होने की बात कहते थे। मैं काफी डरी सहमी थी, घर में कोई नहीं था। वीडियो कॉल, वेबसाइट कॉल के जरिए उन्होंने मुझ पर दबाव बनाए, मनी लॉन्ड्रिंग का हवाला दिया था। मामले को लेकर सिटी SP राज ने बताया कि पूरी मामले की छानबीन की जा रही है।
एक 1,05,000 और एक हुआ 3,05,000, ठीक है। ये दो हुआ जो 11 को हुआ, ठीक है।
bhagalpur के सुल्तानगंज स्टेशन और महिषी स्टेशन के बीच चतुर्थ वर्गीय रेलवे कर्मचारी मोहम्मद असलम का रेलवे ट्रैक पर काम करते हुए मृत्यु हो गया। घटना के बाबत बताया जा रहा है कि मोहम्मद असलम कल देर रात सुल्तानगंज और महिषी स्टेशन के बीच रेलवे ट्रैक पर काम कर रहा था। इसी बीच कोई सवारी ट्रेन वहां पर आकर रुकी। फिर ट्रेन का जांच करने के दौरान बोगी का कोई लोहा का सामान मोहम्मद असलम के सर पर आकर गिर पड़ा, जिससे मोहम्मद असलम उसी जगह पर घायल हो गया। इसके बाद वहां काम कर रहे सहकर्मी ने मोहम्मद असलम को घायल अवस्था में bhagalpur के निजी क्लिनिक में इलाज के लिए भर्ती कराया, जहां पर डॉक्टर ने मोहम्मद असलम को मृत घोषित कर दिया।
घटना कल ये ड्यूटी के लिए निकले, हम लोगों को ड्यूटी पर से ही आए हुए कुछ लोगों ने सुबह में मैसेज दिया के काम करने के दौरान, जब ये काम कर रहे थे, उसी दौरान रेलवे ट्रैक जो उतारा जा रहा था रेलवे बोगी से, तो वही उतारने के दौरान कोई लोहा, स्टील लोहा का कोई रस्सी होता है, वही टूट जाने के कारण वो उनके सर पे आकर के लगा और वहीं पर वो गिर गए।
15 जून को जोगसर थाना क्षेत्र के दीपनगर मोहल्ले में काजल देवी नामक महिला ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली थी। इसके बाद माले कार्यकर्ताओं ने भागलपुर के समाहरणालय गेट पर धरना प्रदर्शन दिया था। माले कार्यकर्ताओं का कहना था कि काजल देवी का हत्या हुआ है, हत्यारे को अविलंब पुलिस गिरफ्तार करें। काजल देवी का पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गया है। वहीं शांति समिति के सदस्य कमल जायसवाल ने कहा कि यदि किसी को लगता है कि काजल देवी का हत्या हुआ है तो वह गोपनीय तरीके से पुलिस को सूचना करें, पुलिस उस पर विधि सम्मत कार्रवाई करेगी। इस तरह का धरना प्रदर्शन करने से शांति भंग हो जाता है।
तारीख को 15 जून को दीपनगर जोगसर मोहल्ले में एक मृत्यु हो गई थी। काजल कुमारी नाम था और मैं उस तारीख को बेंगलोर में था और घटनाएं शांति भंग होने की संभावना दिख रही थी, जिसमें वार्ड पार्षद वार्ड नंबर 21 के संजय सिन्हा ने आज कांग्रेस भवन में एक बैठक किया था। उस बैठक में हम लोगों को विशेष रूप से आमंत्रित किया। हम लोग शांति समिति से बिलोंग करते हैं। राहुल जी थाना के भी पदाधिकारी आए, अशोक गुप्ता जी आए, विनय सिन्हा जी आए और बगल के पार्षद भी आए। हम लोग का मेन मकसद था कि समाज के अंदर में शांति बहाल हो और दूसरी बात है कि जो आदमी निर्दोष है वो फंसे नहीं और दोषी छूटे नहीं, मकसद ये था। और समाज के तमाम लोगों को समरसता की बात बताई गई, शांति का पाठ पढ़ाया गया और उनको संबोधन में ये कहा गया कि वैसे व्यक्ति को चिन्हित करें जो व्यक्ति यदि इस घटना में इन्वॉल्व है, उसकी संलिप्तता है।
बिहार सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार देर रात भागलपुर पहुंचे, जहां सर्किट हाउस में कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया। यहां उन्होंने नीट पेपर लीक को लेकर बड़ा बयान दिया है। कहा कि इसमें गड़बड़ी हुई है और गड़बड़ी करने वाले की पहचान भी हो गई है, इस पर कड़ी कार्रवाई होगी। गड़बड़ी करने वाला कोई भी हो, कितना भी बड़ा कदवार इसमें क्यों ना हो, कोई नहीं बचेगा। जांच हो रही है, पकड़े भी जा रहे हैं। दोषी कौन है, जांच हो रही है, सामने आएगा। कितना भी प्रभावशाली व्यक्ति या उनके साथ रहने वाले क्यों ना हो, वह नहीं बचेंगे।
सर, नीट को लेकर लगातार सवाल उठ रहे नीट और नीट को लेकर।
सर, क्योंकि अभी चर्चा का विषय है सर, ट्रेंड है।
देखिए, चर्चा का विषय स्वाभाविक है, कहीं गड़बड़ी कुछ हुई है और गड़बड़ी पता भी लग गया है और उस पर पूरी तरह से जांच हो रही है और जांच की कुछ फलाफल भी आया है, उसमें लोग पकड़े भी जा रहे हैं, तो कानून के हिसाब से उन पर कार्रवाई होगी। कोई बचने वाले नहीं है, चाहे कोई व्यक्ति रहे।
आप देख रहे थे लोकप्रिय चैनल Hind bihar. ऐसे ही प्रमुख खबरों के लिए चैनल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें एवं फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी फॉलो करें। धन्यवाद।